जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sarkari Exam Khabri में। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है 17 अप्रैल से आप लोगों का एग्ज़ाम स्टार्ट है। तो आखिर क्या गलती आपको नहीं करनी है Exam Centre में ताकि आप Exam Centre से बाहर ना हो सको। तो वो वो चीज़ें आप लेकर जाइए, क्या चीज़ ले जानी है क्या नहीं ले जाना है। तो ऐसी गलती आप मत करें कि आप हो जाएंगे Exam Centre से बाहर। तो देखते हैं दोस्तों, आपको बताते हैं कि आखिर क्या क्या आपको Admit card के साथ साथ और क्या क्या Document आपको साथ में ले जाना है Exam Centre. तो वीडियो में बने रहिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। सो फ्रेंड्स देखते हैं आपका Admit card एक कैंडिडेट को ओपन करते हैं, सारी डिटेल आपको बताते हैं कि आखिर क्या क्या आपको ले जाना है। तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी कंपलसरी चीज़ें आपको लिखी कि आखिर आपको क्या Exam Centre में ले जाना है। तो सबसे पहले हम आपको यही बता देते हैं कि सबसे पहले आपको आपका Admit card होना चाहिए। ब्लैक एंड वाइट या कलर दोनों में से कोई भी चल सकता है, दोनों हो सकते हैं, आपको दोनों में से कोई एक ले जाना है, या ब्लैक एंड वाइट ले जाएं या कलर ले जाएं। और उसके बाद पीईटी वाटर बोतल यानी कि पानी की ट्रांसपेरेंट एक बोतल ले जानी है आपको पानी पीने के लिए। बॉल पॉइंट पेन लेने ले जाना है जिसमें से ट्रांसपेरेंट आपको होना चाहिए पेन। उसके बाद ओरिजिनल आईडी प्रूफ में जैसे कि आपको आधार कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो जाएगा, आपका पैन कार्ड हो जाएगा, वोटर आईडी हो जाएगा, ड्राइविंग लाइसेंस हो जाएगा। इन सब आईडी में से कुछ भी आईडी एक ले जानी है। ध्यान रहे फोटोकॉपी मान्य नहीं होगी, कलर प्रिंट आउट नहीं मान्य होगा, ओरिजिनल आईडी ही आपको लेके जानी है। तो उसके बाद दोस्तों आपको दो कलर साइज का फोटोग्राफ आपको ले जाना है, दो फोटो आपका लगेगा, दो फोटो लेकर जाइएगा। रिसेंटली आपकी जो फोटो हो उसी को ले जाइएगा, ज़्यादा पुरानी फोटोग्राफ मत ले जाइएगा। और उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं ये सारी चीज़ें आपको मेंशन है, यानी कि ये आपको लेकर ही जाना है Exam Centre में। उसके बाद दोस्तों मैं बता दूं यहाँ पर क्लियरली आपका लिखा हुआ है कि आप ओरिजिनल आईडी ही ले जाइएगा, नो कलर फोटो कॉपीज़, यानी कि आप जो भी आईडी आपकी है उसका ना आप कलर फोटो कॉपीज़ बहुत लोग ले जाते हैं तो वो आपका मान नहीं होगा, ओरिजिनल आईडी ही आप ले जाइएगा। उसके बाद दोस्तों बता दूं आपको कि बहुत कैंडिडेट के आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ मिसमैच होगा, तो डीओबी अगर मिसमैच होगा तो दोस्तों आप Exam Centre से बाहर हो सकते हो। उसके लिए एक आपका ऑप्शन है, जैसे कि आपका हाई स्कूल का मार्कशीट है तो वो भी आप ले जा सकते हैं। हाई स्कूल के ओरिजिनल मार्कशीट इसमें आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन होता है तो वो भी आप ले जा सकते हैं। तो यही दो दोस्तों जानकारी आपको देनी थी। बाकी और भी आपका जो Admit card है उसमें सारा इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है। और, और भी सबसे पहले बात कि आपका जो टाइमिंग, टाइम से ही आप सेंटर में पहुंचिएगा, बिना बेटाइम जाएंगे तो आपको गेट क्लोज के बाद अगर जाएंगे तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है। तो आप समय से बिल्कुल Exam Centre पहुंच जाइएगा। और बाकी ये सब चीज़ें आपको लेके जानी है। बाकी अगर और दोस्तों बता दूं मैं आपको, जैसे कि आपका वॉच है, डिजिटल वॉच है, नहीं ले जाना है। अगर हाथ में हाथ में कोई कलावा या माला पहने हैं या ब्रेसलेट पहने हैं तो वो सब चीज़ें आपको उतार के जाना है। सिंपल आपको सिंपल आपका ड्रेस कोड होना चाहिए, ना हाथ।
दोस्तों गर्ल्स के लिए बता दूं कि आपके कान में जो टफ्स होते हैं वो भी नहीं होने चाहिए, सिंपल आपके बन के जाना है बिल्कुल Exam Centre में। तो आप अगर ये सब चीज़ें आप पहन के जाएंगे तो आपसे Exam Centre से बाहर हो सकते हैं, वो सब चीज़ें उतरवा ली जाएंगी। और जैसे कि आपको पता है कि फ़ोन आपको कैसे ले जाना है, तो वहाँ पर सेंटर में आपको व्यवस्था होगी कि आप अपना बैग फ़ोन सब जमा कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि ऐसी ही अपडेट हम आपको देते रहते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक की keep study and keep watching Sarkari Exam Khabri। जय हिंद, जय भारत।